तो हाई नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब उमीद करते हैं कि आप सब बहुत बढ़ी आउंगे और बहुत आच्छे होंगे दोस्तों आप सब के लिए बहुत जबर्दस्त और बहुत इजी टाइप का इस्टेटेश वीडियो लेखे आ गए तो सबसे पहले आप वीडियो को देख लीजिए दोस्तों अभी अभी जो आपने वीडियो देखा मुझे उमीद देखिए वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आगा कि इस वीडियो में आप देखे होंगे तो बहुत अच्छे से एफेक्ट यूज किया गया और बिल्कुल इसी तरह का स्टेटस ब पाएंगे तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले आपको अपना ओपन करना है और बहुत ही ट्रेंडिंग टाइप का स्टेटस आपको आज सिखाने वाला हूं जिसमें बहुत ही कमाल का स्टेटस है जैसा आपने वीडियो का स्टार्टिंग में देखा ठीक है यह ओपन कर लेने के बाद यहां पर प्लस करना है दोस्तों यहां पर देखेंगे एक प्लस का अफसर मिल रहा है आपको नीचे में प्लस करेंगे तो आपको इंस्टाग्राम के लिए बनाना है तो मैं इस्टाग्राम बनाने के लिए यहां पर यह 4.5 को आपको स्लेट करना हैं हाया रैटी 30 beschäftव ग्रेंक प्लिक करना है अब इसके बसे इंटरफ्रेस देखने को मिलेगा यहां पे सब से निए पर फोटो को करता हूं दोस्तों तो यहां से तो आपध यहां पर image इमेज इंट video यहां से दोस्तों मैं आपने यह वाला फोटो स्लेक्ट करता हूं यहां से फोटो का लिंक में डिस्पूशन में देदूंगा और प्लस अगर यह आपको एजली डाउनलूट करना है तो मुझे टेलिग नाप पर जोईन कर लिजिए वहां पर भी यह मिल जाएगा ठीके यह ल स्कृइड के तरफ आपको इनक्रीज कर लेना है मतलना बढ़ाना थीक है उसके बाद से आपको उपर वाला आ क्लिक करके यहां से स्क्रीन के उपर इस से आपको adjustment कर देना है दोस्तों कुछ इस तरीका से adjustment कर दीजिए उसके बाद से यहां से हम लोग back करते हैं उसके बाद से यहां पर option मिल जाता है आपको speed का speed पर जाएंगे यहां से एक दम कम कर देंगे तो यह क्या हो गया कि आपको टानना नहीं पड़े खीचना नहीं पड़े यह automatically आपका बढ़ा हो जागा ठीक है अब जितना सेकेंड का वीडियो बनाना है उतना सेकेंड का रखेंगे बाकी का हम लोग यहां से डिलीट कर लेंगे दोस्तों ठीक है तो माली जब मुझे 25 सेकेंड का रखना है तो पचीस सेकेंड रखें यहां पर फोटो पर क्लिक करेंगे और यहां से टरीम का option मिलता है दोस्तों यह वला ट्रीम ड्राइट कर देंगे तो रैट वल यहां से कड जाएगा ठीक है अब आपको खरना क्या है इसी पर आपको क्लिक करना है इस पर ट्रांजेस क्लिक करना क्या है यह जो 45 डिग्री जो आप देख रहे हैं इसको आपको पूरा 90 करना है तो इधर बढ़ा के आप 90 करना है देख सकते हैं जैसे मैं कर रहा हूं ऐसे आपको करना है 90 कीजिए इसको तो हो गया थोड़ा और स्पीड में करेंगे तो बहुत स्पीड में भाग जाता है इसलिए थोड़ा स्लो कर रहा हूं ठीक है यह देख सकते हैं यहां पे 90 डिग्री हो गया ठीक है अब फिक्विंसी पे आपको क्लिक करना है इसको एकदम कम करना है और कम में 0.0.30 के करीब मे आप 0.35 के करीब में आप रखेंगे ठीक है यह देख सकते हैं अब इसको अगर आप प्ले करते हैं तो यह देखिए कितना अच्छा से आसानी से यहां से हिले गार बहुत ही कमाल कर लगेगा ठीक है तो यह काम हो गया आपका इसके बास साउंड को हम लोग को एड़ करना है यहां से एक सेक्ट आडियो कर देना है और वीडियो पे क्लिक करके वीडियो हम लोग को यहां से डिलिट कर देना है ठीक है अब क्या हुआ दोस्तों यहां पे आप लोग का साउंड जो है वो आ गया है अब आपको साउंड को लिखना है और उसके बास साउंड को लिखने क दोस्तों ठीक है अब दोस्तों मैं अपना लेलिक्स को सुन लिया हूं अब इसको बाद से थोड़ा सा इधर आप बढ़ा लेंगे और इसको दो उंगली से पकड़ के इस तरीका से जूम आउट करेंगे ठीक है ताकि स्क्रीन थोड़ा सा ये छोटा हो जाए और आपको एडि है ठीक है तो यहां पर तेरी नजरने अठीक है अ कसे क्रीफ ए अ क्या कर दिया थीक है कर दिया थीक है यह नवाप को यहां पर देखना ध्यान से यह देखने वाली यहीं पर पॉन्ट है दोश्तों ध्यान से देखिएगा ठीक है यह जो एटीन पीटी देख रहे हैं इस पर आपको क्लिक करना है इसको थोड़ा सा आपको इस तरीका से करके तो इसमें से जो भी आपको अच्छा लगता है वह आप यहां से बहुत यह असानी से डाउनलोड कर ले क्लिक करेंगे तो डाउनलोड हो जागा ठीक है मैं एक दूसरा यूज किया था यहां पर मैं एक दूसरा और यूज करके दिखा देता हूं और यह क्लिक करने से देख सक राइननलोड हो घुलक है था क्लिक करेंगे और से कलर hano change कर लेंगे चैनलोड देख सकते हैं और आपका color होगे यहां से okay कर देते हैं simple है अब आपको movement transform पर जाना है और इसको इस तरीका से करके यहां पर रखना है बीचो बीच दोस्तों ठीक है यहां पर रखेंगे ताकि सबसे पहले आपको बीचो बीच में रखना है movement transform पर जाएंगे यहां पर प्लस का option लगा देंगे ठीक है और यह इसको बीचो बीच रखेंगे दोस्तों बीचो बीच रखेंगे तो दिक्कत नहीं होगा बहुत ही असानी से अच्छा लएगा देखने में ठीक है अब थोड़ से इसको पकड़के it很好 है left लेकर चले आना है अब इस सेड में आएंगे एक प्लस करेंगे दोनों को बीच में करव ऐब जाएंगे और इसको अप ऐसे घर देंगे और इसको आप ऐसे बढ़ा देंगे और ऐसे दोनों उपर के साइड में आपका रहेगा और इधर आ जाएंगे अब इस साइड में आएंगे अब इस साइड में यह कर पे ही रहेगा और यह जो है इस तरीका से आपका नीचे में रहेगा पहला उपर में रहेगा दूसरा नीचे में रहेगा ठीक है यह अब तो आपको यहां से standard setting को click कर लेंगे ठीक है अब आपको देखना क्या करना यहां पर सबसे सुरू में यहां पर रहेंगे एक plus का option पर टैप कर देंगे यह start पी रहेगा और last से थोड़ा दिर पहले last से थोड़ा सब पहले यहां तक यहां पर यहां तक आएंगे दोस्तों यहा 400 हो गया अब आपको करना क्या है नीचे में आएंगे नीचे में यह सब को कुछ भी नहीं करना है उसके बाद से यहां पर एक offset का option मिल जाते है आपको क्लिक करना है और एक्स को जो है प्लस में 400 आपको करना है 405 प्लस में ठीक है तो यह देख सकते हैं 400 के 500 कर रहा हूं ठीक है हां हो गया अब आपको इसी के नीचे में एक वाई option मिलता है वाई को क्लिक करेंगे और इसको 400 के करीब रखना है ठीक है तो देखिए जैसे मैं कर रहा हूं ऐसे आपको भी करना है ध्यान से देखिए और screenshot इसका लेकर रख लेंगे तो आपको समझ में आएगा दिक्कत नहीं होगा बनाने में अगर आप विडियो बनाते समय कोई प्रॉलम आ रही है तो इसलिए screenshot ले सकते हैं ठीक है दोस्तों उसके बाद से angle कुछ नहीं करेंगे scale कुछ नहीं करेंगे strength कुछ नहीं करेंगे अलफा जो देख रहे हैं अलफा पर क्लिक करके इसको पूरा का पूरा माइनस 100 में कर दीजा 100 में ठीक है अब यह देख सकते हैं हो गया अब इसके बाद से नीचे आएंगे यह जो erase in है यह आपका दोनों में यहां पर दिखेगा तो यहां पर रहेगा तो इसको erase in को पूरा करना है 100 और erase out को माइनस में 100 करना है ठीक है बाकी आपका काम इदर complete ह अबर ले को क्लिक करके आपको 350 के करीब में रखना है ठीक है और इसको और नीचे आ जाएंगे स्पीड और स्पीड कुछ भी नहीं करना है आपका काम complete हो गया अगर मैं वीडियो प्ले करता हूं तो कुछ ऐसा प्ले होगा दोस्तों देख लीजिए तो यह देखिए कुछ इस तरह कैसे वीडियो आपका प्ले होगा और बहुत ही कमाल का लगेगा ठीक है अब नेक्स्ट वर्ड में क्या करना है इसको क्लिक करना है यहां से कॉपी कर लेना है और कॉपी कर लेने के बाद आपको सिंपल से यहां पे आने के बाद यहां से आपको पेस्ट करना है ठी तो यहां पर मैं लिख देता हूं यहां पर दूसरा लिख दिये हैं अब सिंपल से यहां पर कर देना बाकि का काम कंप्लीट है इस वीडियो में यहां पहले सब्से पहले आपको करना किया है यहां पे plus करना है, शुरू में रहना है, plus करना है, plus करके image वीडियो पे जाना है, और उसी मेरे gallery से आप download कर सकते हैं, तो आपका gallery में प्या जाएगा, तो उसको लेकर आएंगे दोस्तों, ठीके देख सकते हैं, यह वीडियो आगया, three door पे click करेंगे, यहां से आपको fill screen को click कर ना है, move and transform पर जाके, third वाला option पर जाके थोड़ा सा zoom कर लेंगे, और अब आपको इसको देख लेना है, कहां तक आपका वीडियो है, कहां तक इसको रखना है, बाकी का आपको यहां से delete कर लेना है, ठीके, तो last देख सकते हैं, यहां तक मेरा वीडियो होते हैं, यहीं तक बाकी काम लोग डिलिट करेंगे, राइट वाले को, अब आपको करना है, यहां पे ध्यान देने वाली बात है, इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक कर लेने के बाद, blending पर जायेंगे, lighting पर जायेंगे, और यहां से इसको स्क्रिन करेंगे, और यह 100% में रहाएगा, यहां पर तो इसको आपको 80% में कर लेंगे, क्योंकि अगर 80% करेंगे, तो आपका यह बहुत अच्छा से white particle में दिखेगा, ठीक है, अब आपका वीडियो पुरा पूरा complete बन गया, मुझे उम्मीदे कि आप बहुत यह साइन से सीख गया होंगे, समझ गया होंगे, अगर वीडियो अच